ताजा तर्टन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें इसलम अदिनखान और आब देख रहा है प्राहा टाइमस वीरार की रहने वाली एक लड़की के साथ छेर चाड का मामला सामने आया है और इस पीडित लड़की की सिकायत पर विरार पुलिस ने दो लोगों पर मामला दर्ज किया है जिसमें एक आरूपी इस लड़की का मौसा लगता है जिसका नाम का歌 भूतो है तुम वहीं दूसरे आरोपी रमन दास है पीडिता के अनुसार रमन दास कोस्मेटिक समालों की बिक्री करता था मगर इस पीडित के घर से धिरे-धिरे जान पहचान हुई इसके बाद गर पर आनगा शुरू हुआ मगर फिर रमन दास इसी पीढ़ित के घर रहने लगा पीढ़िता ने बताया है कि अक्सर उसके साथ करीब दो से तीन सालों से छेड़ छाड़ करता था जिसके बाद पीडित ने अपनी मा को इसके बारे में बताया लेकिन इसके बावजूद छेड़ छाड़ की हरकत जारी रहा लगातार मा से शिकायत करने के बाद रमंदास पीडित लड़की के साथ मार पीड भी शुरू कर दी घर में जगड़े होने के कारण लड़की के परिजनों ने लड़की को कोलकत्ता भेज दिया उसके मौसा के घर लेकिन लड़की के साथ महा भी छेड़ चार की घटना सामने आई इस पूरी घटना पर लड़की ने क्या जानकरी दी है आपको सुनाते हैं दीरे दीरे वो प्रोड़क्त वगडरा घर पे देने आने करता था और उसके बाद पिर आने जाने रहतेöttे में family जैसा बन गया घर पे ही रहने लगा मेरे ममा को ममा ममा कहने लगा तो उस हिसाब से मेरी ममी ममी एन हम सब भाई बहन बना लिये तो रहने आया था तब कुछ दिन तक कुछ महने तक सब सही था एकदम नॉर्मल था धीरे धीरे उसकी बुरी नजर मुझे पर पढ़ने लगी कभी कबर ऐसे होता था कि घर पे कभी ममी बाहर चली गई तो कहीं भी रहे वंदा कुछ भी कामतार है भाग के आएगा मैं कहीं भी रहूंगी गले लगाना चूमना करना सब रहता था तो दो तिन बार मैंने देखा अब कोई भी चीज एक सही तरक से टच करे भाई के हिसाब से कोई बहन को और कोई गलत नजर से टच करे वो टच में मालूम पड़ता है तो मुझे वो गलत लगा मैंने मेरे ममी को बताया कि ममी ऐसा ऐसा होता है तो मुझे गलत लग रहा है तो ममा मुझे कहती है कि वो बड़े भाई के हैसियत से तुझे गले वगले लगाता रहेगा तो गलत समझ रही है तो मैंने कही बार वो चीज को ममी को बताना चाहा बट वो नहीं समझे उन्हें वही लगा कि वो बड़े भाई के हैसियत से करता था लेकिन भाई जैसा कुछ भी नहीं था वो बस अपने हवस के लिए यह करता है चैल्समैन वाला बंदा और दुसरा मेरे अपने मौसा जी मैं गाउ में हाँ से मेरे रिलेटोस के घर पर आना जाना रहता है तो उनका नाम क्या है दुनों मेरी मम्मी को ममी ममी कहा है कि फैमली जासा बने के हमारे घर पर उसने कदम रखा अचाय जो आपके साथ घठना हुई है छेर चाड़की तो यह जो है कितने सालों से ऐसा चल रहा था तीन साल से और अपने अपने मां को कितनी बार लगभः अनदाज आक तोर पर पितनी बताया बताने के बाद ममी ने कहा कि बड़े भाई के हैसियत से करता रहेगा तो टेंशन मतले देन कुछ दिन बाद ममी ने उसे मना कर दिया कि उसे गलत लगता है वह कुछ और समझ से बैठेगी इससे अच्छा है कि मत करो तो जैसे वो चीज बंद हुई उसके बाद से वो मेरी चोटी-चोटी गलतियों पर पहले गाली देने लगता था उसके बाद फिर गाली से लेकर मार पिट तक आ गए थी मेरे मम्मी पापा के सामने छोटी-छोटी बातों को लेकर छोटी-छोटी गलतियों को लेकर मारने भी लगता था तो मेरे मम्मी पापा हमेशा उसी के सपोर्ट में रहते थे उसे एक लवज तक नहीं कहा बहुत जादा हो चुका था मेरे मम्मी भापा तंग आ गए तो मुझसे कि हर बात पे लड़ना जगड़ना चलता है इससे अच्छा है कि तू गाउं चले जा वहाँ पे रह जा बेकार में मगजमारी घर पे जगड़ा चाहिए नहीं गाउं लेकर गए हमें वहाँ पे रिलेटे उसके घर आना जाना यो तब से मेरे मौसा जी की मितब चाल से मुझे लगा कि कुछ गलत हो रहा है तो उस हिसाब से मैं जादा उनके पास नहीं रहती थी पूरे दिन बंदन नशे में रहता था वो दिन के टाइम पे था रात को मैं रूम में अकेली सो रही थी और सबके सो जाने के बाद केली हूँ मैं बेडरूम में कुछ भी हो सकता है मैं रिक्स क्यों लूँ मैं वहाँ से उठके बाहर चली गई बाहर जाके मैं मेरे मासी के साथ सो गई जो पूरी घटना हो रही है आप जिस तरह से बता रही है कि ऐसा ऐसा हुआ है तो क्या आपके उपर किसी तरह का प्रेशर किसी ने बनाया है ये बोलने के लिए या आपके साथ जो हुआ है वो हकीकत बया कर रहे है या कोई आपको डरा धमका कर ये सब बुलवा रहा है जो आ में क्यों मरूँ गलती उसकी है जिसकी गल्ती होसे सजा मिलनी चाहिए कि गलत मैं नहीं हूँ तो मैं क्यों अपको सजा दू तब मुझे यह शगुफता मैं मिली एंजी के तुरूर उन्हेहोंने मुझे मुझे फुल सपोर्ट किया, मुझे मोटिव किया और मुझे ये एसास दिलाया कि तू गलत नहीं है, तेरे इंसाफ के लिए मैं लड़ूंगी और मैं ये सारे F.I.R. वगरे जो कुछ भी मैं कर रही हूँ, मैं अपनी मर्जी से कर रही हूँ, किसी ने मुझे कोई तरह का, किसी भी तरह का जबरदस्ती नहीं किया है, मैंने अपनी मर्जी से सब कुछ किया है, और जो कुछ भी आगे भी कर रही हूँ, शगुफता मैं से मेरे सपोर्ट में है बाकि जो कुछ भी फैसला लिया है सब मैंने ही लिया है मुझे किसी ने जबरदस्ती नहीं किया मुझे कॉल आया आंटेन पहले कि यह लड़की ऐसी इसी परिशानी करकर और इसका यह यह मैट रहे तो मैं ने भूला ठीके मैं दो तीन दिन में पूरा दीटिल करकर फिर मैं आपको बताती हूं फिर ये लड़की को मैंने दो दिन पहले बुलाया, पुरी बात सुनी इसकी, सेल्समें स्क्रिप की जाहरात की कि ऐसी ऐसी बात है करकर मैडम मेरे कोई नहीं है, मैंने मेरे घर परिवार को बोला, मेरे दादा दादी को भी ये बात मालूम है, मैं अकेली लड़की पढ़ना खरकते करते हैं, इसलिए मैं भाग के घर से मैं अब यहां आई हूँ, ये लड़की का कॉलकता में शायद मिसिंग कम्प्रेंट भी लिखा गया है 15 दिन पहले, लेकिन ये लड़की को हम लोगों ने बुला कि ठीक है, अब हम देखेगे, मैं वीरार पुली स्टीशन गई, वीरार पुली स्टीशन में मेरे साथ मेरी दूसरी मेला मंडल भी थी, वो लोग हम लोग जाके वीरार पुली स्टीशन में आफिसर को अपना कम्प्रेंट वगे ले दिया, हमने एसीपी कमीशनर से वर्सापे मैसेज करके दाला, उन्होंने हमसे बहुत कॉर्पेट किया, और बोले कि आप फॉरन ले लड़की को लेके हमारे पुली स्टीशन पाँच जाओ और कुछ भी हेल्प चाहिए तो हमें लो, वीरार पुली स्टीशन में पुलीस वालों ने कॉर्पेट या लड़की का स्टेटमेंट लिया, उसके घर परिवार को बुला है, घर परिवा तो बोले नहीं, उसको हम नहीं निकालेंगे, ये भले जाना चाहिए तो जा सकती है, आज से हमारी जवाबदरी, हमारी जीमेदरी कतम होगए, इसको पढ़ना, लिकना, नौकरी करना या जो कुछ भी बनना है, वो कर सकती है, हमारे इसमें कुछ इन्वर्डमेंट नहीं है हम हमारी हाथ से लिकर दे दे सकते हैं, मैं भी ठीक है, लिकर दे रही है, तो फिर मैं आगे की कर भाई, मैं देखूंगी लड़की ने बताया कि वो लगतार छेल चाल की घटना से परिशान होकर बिना बताय मुंबई चली आई, जिसके बाद परिजनों ने मिसिंग रिपोर्ट भी दर्ज कराई है, ऐसा लड़की ने बताया है, वही विरार पुलिस ने इस मामले में आरूपियों के खिलाफ कत्याचार अधिनियम आठ के तहट मामला दर्ज कर आरूपियों के तलास में जुट गई है, तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहे हैं, प्रहाट टेंक